Hlw friends, तो bscfirstyearchemistry का जो unit 4 हम लोग देख रहे हैं, मूलभूत कार्बनिक रसायन का संक्षिप्त परिचय, ठीक है। तो इसमें आज बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है बन्ध लम्बाई, Bond length क्या होती है, ठीक है। जो बॉन्ड होते हैं आपके, जैसे मान लो सिंगल बॉन्ड है, जैसे कार्बन और कार्बन के बीच सिंगल बॉन्ड है, तो इसके बीच ये बॉन्ड जो है इसकी लंबाई कितनी होती है, इसके बारे में आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं, ठीक है। तो टॉपिक इंपॉर्टेंट है और बहुत ही आसान है, ठीक है। तो और इसके प्रभावित करने वाले कारक भी देखेंगे कि बन्ध लम्बाई को कौन-कौन से कारक ऐसे हैं जो प्रभावित करते हैं, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं। तो भाई बस आपको करना क्या है, वीडियो को लास्ट तक देखना है क्योंकि इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं बन्ध लम्बाई Bond length के बारे में। देखो पढ़ो, कह रहा है किसी सहसंयोजक अणु में किसी बंध से जुड़े हुए दो परमाणुओं के नाभिक के बीच की दूरी को बन्ध लम्बाई कहते हैं। क्या कहा गया आपसे? आपसे कहा गया किसी सहसंयोजक अणु, आपको क्या करना है, एक सहसंयोजक अणु लेना है। जो सहसंयोजक अणु कौन सा होता है, जो सहसंयोजक बंध से जुड़ा होता है। मान लो कोई भी अणु है, जैसे एच और सी एल ही हो गए, ठीक है। तो ये क्या एक सहसंयोजक अणु, क्यों? क्योंकि ये जो बॉन्ड देख रहे हो आप, ये जो बॉन्ड दिख रहा है आपको सिंगल बॉन्ड, ये क्या है, ये जो बंध आपको दिख रहा है ये क्या है, सहसंयोजक बंध कहलाता है। क्या कहलाता है ये, सहसंयोजक बंध। तो जो सहसंयोजक बंध से जुड़ा होता है उसे हम लोग क्या कहते हैं, सहसंयोजक अणु। तो पढ़ो, किसी सहसंयोजक अणु में किसी बंध से जुड़े हुए दो परमाणु, ये क्या है, दो परमाणु के नाभिकों के बीच की दूरी को बन्ध लम्बाई कहते हैं। के नाभिक, इनके जो नाभिक होंगे उनके बीच की दूरी को हम लोग क्या कहेंगे, बन्ध लम्बाई कहेंगे। तो चलो देखते हैं कैसे आपका नाभिक के बीच की दूरी होगी। तो देखो मान लो एग्जाम्पल के तौर पर कोई भी नाभिक है, हाइड्रोजन या क्लोरीन, तो ये तो एग्जाम्पल था। मान लो कोई परमाणु है दो, ठीक है, दो परमाणु है आपके, तो देख सकते हो ये आपके क्या है, दो परमाणु। इनके आपको पता है यहाँ पे केंद्र होगा जिन्हें हम लोग नाभिक कहेंगे। तो नाभिक, इस नाभिक से इस नाभिक के बीच की दूरी, ये जो दूरी होगी यही आपकी क्या कहलाएगी, Bond length कहलाएगी। क्या कहलाएगी, Bond length. क्या कहा गया है, आपको एक सहसंयोजक अणु लेना है, किसी बंध से जुड़े हुए दो परमाणुओं के बीच की जो दूरी आपको निकालनी होगी उसे आप कैसे निकालोगे, उनके नाभिकों के बीच की दूरी। देखो इस परमाणु का नाभिक, इस परमाणु का नाभिक, इनके बीच की दूरी जो होगी, इस परमाणु के नाभिक, ठीक है, और ये परमाणु का नाभिक, इनके बीच की दूरी जो होगी ये हमारी क्या कहलाएगी, Bond length कहलाएगी, बन्ध लम्बाई कहलाएगी, ठीक है। एकदम आसान, देख सकते हो आप, सहसंयोजक अणु के अणु में किसी बंध से जुड़े हुए दो परमाणुओं के नाभिकों के बीच की दूरी को हम लोग बन्ध लम्बाई कहते हैं, ठीक है। तो एग्जाम्पल से समझ सकते हो आप लोग, ठीक है। तो ये होती बन्ध लम्बाई, ठीक है। अब देखते हैं हम लोग बन्ध लम्बाई को प्रभावित करने वाले कौन-कौन से कारक ऐसे हैं जो कि Bond length को प्रभावित करते हैं, ठीक है। तो उससे पहले एक बात जान लो कि बन्ध लम्बाई जो Bond length होते हैं, बंधों की संख्या बढ़ने के साथ-साथ घटती है। अगर बॉन्ड की संख्या बढ़ेगी तो बन्ध लम्बाई घट जाएगी, ठीक है। देख सकते हो इस पे ट्रिपल बॉन्ड है तो इसकी बन्ध लम्बाई कम है, इसमें डबल है तो इसकी थोड़ा इससे ज़्यादा है, फिर इस पे क्या है सबसे ज़्यादा। तो जिसकी बॉन्ड कम, देखो इस पे सिंगल बॉन्ड तो इसकी बन्ध लम्बाई ज़्यादा, फिर डबल हो गया तो कम हो गया, फिर ट्रिपल हो गया तो और ज़्यादा कम। मतलब कि ये है कि बंध की संख्या ज़्यादा है तो बन्ध लम्बाई कम होगी। देखो वही कहा गया, ठीक है।
आप देखते हैं इसको प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से कारक इसको प्रभावित करते हैं। कहा गया वैद्युत ऋणात्मकता, पहला कारक है वैद्युत ऋणात्मकता। बंधित परमाणुओं के मध्य वैद्युत ऋणात्मकता का अंतर जितना अधिक होगा बंध लंबाई उतनी ही कम होगी। मतलब कहा गया आपका वैद्युत ऋणात्मकता, ठीक है, मतलब कि आपका मान लो दो परमाणु हैं, ठीक है, उनके मध्य अगर मान लो एक जो है वो बहुत ज़्यादा विद्युत ऋणात्मक है और एक में बहुत कम, ठीक है, तो अगर वैद्युत ऋणात्मकता का जो अंतर है बहुत ज़्यादा है, मतलब एक कम है और एक ज़्यादा है, तो क्या होगा, तो उसकी लंबाई उतनी ही कम होगी, ठीक है। बंधित परमाणु के मध्य वैद्युत ऋणात्मकता का अंतर जितना अधिक होगा बंध लंबाई उतनी ही कम होगी। अब बात करें बॉन्ड की संख्या पर, बंधों की संख्या बढ़ने से बंध लंबाई घटती है, अभी हमने देखा, ठीक है। बंधों की संख्या बढ़ने से क्या होता है, Bond length जो होती है वो घट जाती है। आप देख लेते हैं हम लोग संकरण के बारे में, इसका तीसरा कारक है संकरण, ठीक है। संकरण को एक ऐसे प्रभावित करता है, ठीक है। तो जैसे बात करें एस पी संकरण, एस पी टू संकरण, एस पी थ्री संकरण, ठीक है। तो देखो अगर बात करें हम लोग S P, S P two, S P three संकरण की कार्बन और हाइड्रोजन के मध्य, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल लिया गया एसीटिलीन का, एसीटिलीन में जो कार्बन और हाइड्रोजन के मध्य बंध की लंबाई होगी वो 1.057 होती है। एथिलीन में जो होती है वो 1.079 होती है। एथेन में जो होती है 1.094 होती है। किसके बीच की लंबाई, कार्बन और हाइड्रोजन के बीच की जो बंध लंबाई, ये जो आपको बॉन्ड Bond length दिख रही है ये आपको यहाँ दी गई है। एसपी संकरण अगर होगा तो उस पर ये हो रही है, sp2 है तो इस पर ये, sp3 है तो इस पर ये। तो देख सकते हो संकरण से आपका बढ़ती चली जा रही है, ठीक है। तो वही कहा गया कि एस प्रकृति बढ़ने पर बंध लंबाई घटती जाती है, अपेक्षाकृत नाभिक के निकट होता है, ठीक है। अपेक्षाकृत एस कक्षक क्या होता है, नाभिक के निकट होता है। इस कारण से क्या होता है, एस प्रकृति बढ़ने के साथ साथ बंध लंबाई घटती जाती है, ठीक है। तो क्या बात हुई कि अगर आपका एस कक्षक जो होगा, एस प्रकृति अगर बढ़ेगी, एस प्रकृति अगर बढ़ेगी तो क्या होगा, तो आपका क्या होगा, तो आपकी बंध लंबाई घटेगी। और इस प्रकृति अगर आपकी क्या होती है, घटेगी तो बंध लंबाई बढ़ेगी, उल्टा मतलब, ठीक है। तो ये देख सकते हो, ये थे आपके तीनों प्रभावित करने वाले कारक, वैद्युत ऋणात्मकता, बंधों की संख्या और संकरण, ठीक है। तो ये बात थी आपकी बंध लंबाई Bond length के बारे में। तो देख सकते हो एकदम आसान टॉपिक था। तो भाई वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। Okay, thanks for watching this video.